बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my YouTube channel Mama food secrets. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ चावल के कबाब। जी बिल्कुल, आज मैं आप लोगों के साथ मैं चावल के कबाब बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा। मेरे पास कुछ बासी चावल रखे थे। आ, बासी चीज़ें कोई खाना नहीं पसंद करता। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि जो चीज़ बच जाती है वो फ्रिज में पड़े पड़े वेस्ट हो जाती है और फिर डस्टबिन में चली जाती है। किसी भी कीमत पर रिस्क को ज़ाया नहीं करना चाहिए। मेरे पास इतने बासी चावल बचे थे तो मैंने क्या किया, चावलों को थोड़ा सा मैंने मैश कर लिया हाथों की मदद से। मुझे चम्मच वगैरह और मैशर वगैरह से काम करने में मज़ा बिल्कुल नहीं आता जितना मैं आ, मुझे अपने हाथों का इस्तेमाल करके मज़ा आता है या फिर अच्छा लगता है। जब अल्लाह ताला ने हाथ दिए हैं तो फिर क्यों इंसान दूसरी चीज़ों का सहारा ले। तो अब आती है आलू की बारी, तो आलू को भी मैं इसी तरीके से मैश कर लूँगी। बिल्कुल अच्छे तरीके से इसे मैश कर लेना है। आलू मेरे पास दो बड़े साइज़ के थे जिसे मैंने बॉईल कर लिया था और अब आलू और मैं चावलों को मिक्स कर रही हूँ। अब इसके अंदर मैंने कोई मसाले वगैरह ऐड नहीं किए, इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेने हैं, कर लेना है हमने। आलू मैंने इसके अंदर इसलिए डाले हैं ताकि इसकी बाइंडिंग अच्छी हो जाए। अब इसके अंदर मैंने हरी मिर्चें डाली हैं, हरा धनिया डाला है मैंने इसके अंदर, थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ क्योंकि चावलों के अंदर भी था और जब मैंने आलू बॉयल किए थे तब भी मैंने इसके अंदर नमक ऐड किया था। लाल मिर्च पाउडर डाला इसके अंदर। लाल मिर्च पाउडर और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा डाल सकते हैं। कोई तीखा खाना पसंद करता है तो कोई आ, हल्का खाना पसंद करता है। अब मैं इन सब चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी, अच्छे तरीके से मिला लेना है तब, क्योंकि नमक हमने इस टाइम डाला है, कहीं ज़्यादा कहीं कम ना हो जाए। ठीक है, मिर्चें तो ठीक है, अगर ज़्यादा कम हो भी जाएँ तो ठीक है, लेकिन अगर नमक ज़्यादा कम हो जाए तो फिर बहुत बुरा लगता है। तो अब मैंने थोड़ा सा घी लिया है और हाथों को ग्रेस करके मैं इसकी tikyan बना रही हूँ। पहले मैंने गोल राउंड शेप दिया है, अब मैंने इसकी टिक्की बना ली है। अब इसे मैं खूबसूरती से रीशेप करूँगी, इसकी शेप दे रही हूँ मैं। तो अब जल्दी जल्दी मैं सारी tikyan बना लूँगी। अगेन मैंने एक आ, पीस लिया है, इसकी गोल शेप बनाऊंगी मैं। साइज़ हमने एक जैसा ही रखना है। शेप बना कर उसे थोड़ा सा प्रेस करना है और लो जी टिक्की बन गई हमारी, बिल्कुल रेडी है ये। बस हाथों को थोड़ा सा ग्रीस करने से ये होगा कि चिपकेंगी नहीं बिल्कुल भी। और जब आप यकीन जाने ये tikyan बनाएंगे आ, तो कोई नहीं पहचान पाएगा कि ये बासी चावलों की बनी हुई है। मैदा डाला है इसके अंदर मैंने, लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है, थोड़ा सा नमक ऐड किया है।
हरा धनिया डाला है इसके अंदर और इसके अंदर मैं पानी डाल दूँगी और मैं इसे घोल लूँगी। जिस तरीके से हम बेसन के पकौड़े बनाते हैं, बेसन को घोलते हैं, सेम उसी तरीके से पतला पतला मैं इसे बना लूँगी, मिक्सचर बना लूँगी इसका। और जब मिक्सचर बन जाएगा तो हमारे कबाब को मैं इसके अंदर डिप करूँगी और फिर मैं उसे फ्राई कर लूँगी। आप ये कबाब बनाकर मेहमानों को सर्व कर सकते हैं, यकीन जाने कोई नहीं पहचानेगा कि ये बासी चावलों के बने हैं। बस सेम प्रोसेस के साथ बनाइएगा, सेम मेथड के साथ बनाइएगा। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे वीडियो जब भी आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिले। अब मैंने एक कबाब लिया है और उसे मैं डिप कर रही हूँ उसी मैदे वाले मिक्सचर में से। इस में से मैं इसे मैं इसे डिप करूँगी और फिर निकाल कर मैं इसे फ्राइंग पैन है या फिर कढ़ाई है उसके अंदर डाल दूँगी और फिर इसे फ्राई कर लेंगे। अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। वन बाय वन सारे इसी तरीके से बना लेने हैं हमने। ये तीन मैंने डाल दिए हैं, जितने आपकी कढ़ाई में आप उतने डाल दें। मेरे फ्राइंग पैन में तीन आए हैं, मैंने वो डाल दिए हैं ताकि खुले खुले बने, टूटे ना। तो ये फ्राई हो चुके हैं, इसे मैं निकाल लूँगी और मैंने दूसरे कबाब भी डाल दिए हैं और ये भी फ्राई हो चुके हैं। सो गाइस ये है इसका फाइनल लुक। यकीन जाने ये जितना ज़्यादा खूबसूरत दिखने से लग रहे हैं ना, खाने में ये बहुत ज़्यादा यम्मी और मज़े के थे। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगर आप आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें। बहुत जल्द मिले एक, एक, एक नई वीडियो के साथ। Bye bye.